सुबह सुबह हर किसी को जल्दी रहती है, किसी को ऑफिस जाना है तो किसी को घर पर बहुत काम होते हैं। तो ऐसे में जब बात करें ब्रेकफास्ट की तो कुछ समझ में नहीं आता। तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ सुबह की भागम भाग के लिए सिर्फ दो बूंद तेल से बना बेहद टेस्टी और बेहद हेल्दी नाश्ता। खास बात यह है झटपट से ये बन करके तैयार हो जाएगा। बहुत ही कम सामान में एकदम नरम नरम आज की ये रेसिपी आपको बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली। तो देरी किस बात की, चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने मिक्सी का जार लिया है और इसमें हम डालेंगे दो कप सूजी। तो यहाँ पर मैं बड़े वाले जार का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप छोटे वाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और दो कप सूजी के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा कप दही। दही थोड़ा सा खट्टा है इसलिए मैं आधा कप दही का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपका दही खट्टा नहीं है तो आप एक कप दही भी इसमें डाल सकते हैं। एक छोटी चम्मच हम डालेंगे चीनी। तो ये जो चम्मच है मेरी बहुत ही छोटी है, अगर आपके पास थोड़ी बड़ी साइज़ की चम्मच है तो आप आधा चम्मच चीनी ही डालिएगा। स्वाद अनुसार डालेंगे हम नमक और इसमें हम डालेंगे दो कप पानी। तो आप टेंशन बिल्कुल मत लेना कि चीनी से मिठास आ जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी मिठास नहीं आएगी, बट इससे जो सॉफ्टनेस है बहुत ही बढ़िया आएगी। अब हम इसको अच्छे से मिक्सी में पीस लेंगे। तो लीजिए हमने इसको अच्छे से मिक्सी में चला लिया है और आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ बैटर बन करके तैयार हो गया है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, कुछ इस तरह से आपको इसका बैटर बनाना है। हो सकता है थोड़ा बहुत पानी आपको कम या ज़्यादा लगे। अगर हम इस तरह से स्पून में कोट कर रहे हैं तो एक कोटिंग सी आ रही है मोटी सी, बस इतना ही पतला बैटर करना है आपको। तो चलिए इसको हम ढक करके 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं, जब तक हम अपनी फटाफट से इसकी चटनी बना लेते हैं। ये चटनी भी बिल्कुल दो मिनट वाली है, देखिएगा कैसे। तो यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप deccicated coconut यानी कि नारियल का बुरादा, ये बाजार वाला है, आप घर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक चौथाई कप मैंने यहाँ पर लिए है मूंगफली के दाने। तो मैं यहाँ पर कच्ची मूंगफली के दाने का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप रोस्टेड भी यूज़ कर सकते हैं। दो हरी मिर्च, थोड़ा सा हम अदरक डालेंगे। अब चटनी के स्वाद को बढ़ाने के लिए यहाँ पर हम डालेंगे एक चम्मच दही, जरूर डालिएगा, देखिएगा इससे चटनी का स्वाद कितना बढ़िया आता है। स्वाद अनुसार डालेंगे इसमें हम नमक और थोड़ा सा हम डालेंगे पानी। पानी हमें अभी और भी ज़्यादा लगेगा तो आप उसी समय अपने हिसाब से डाल लीजिएगा। तो चलिए मैं आपको बाद में बताती हूँ कि हमें कितने पानी की ज़रूरत पड़ी। तो लीजिए हमने चटनी को अच्छे से पीस लिया है और मुझे टोटल आधा कप पानी की इसमें ज़रूरत पड़ी। तो देखा आपने, ये साउथ इंडियन कोकोनट की चटनी हमने कितने फटाफट दो मिनट में बना करके तैयार कर ली है। अब आप चाहे तो इसमें सरसों के दाने और करी पत्ता से तड़का भी लगा सकते हैं, बट मैं इसमें तड़का नहीं लगाने वाली हूँ, मुझे ऐसी चटनी बहुत पसंद है। यहाँ पर बैटर दस मिनट हो चुके हैं, थोड़ा सा थिक हो गया है, बहुत ज़्यादा नहीं, बिल्कुल थोड़ा सा, ऐसा ही हमें चाहिए था। अब मैंने यहाँ पर लिया है eno फ्रूट सॉल्ट, तो मैं यहाँ पर लेमन फ्लेवर का इस्तेमाल कर रही हूँ।
और इस फ्रूट सॉल्ट को हम पूरा पैकेट इसमें डाल देते हैं। दो कप सूजी के लिए एक पैकेट फ्रूट सॉल्ट बिल्कुल परफेक्ट होता है। थोड़ा सा हम इसके ऊपर पानी डाल देते हैं, बिल्कुल जरा सा, ताकि जो इनो है अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। और फटाफट से इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक ज़रूरी बात, जब आप इसको मिक्स करें तो बिल्कुल हल्के हाथों से, ज़्यादा तेज़ी से चम्मच को नहीं चलाना है, लाइट हैंड से आपको इसको मिक्स करना है, वरना क्या होता है जो इनो के बबल्स हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको खूब अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने नॉन स्टिक तवा रख दिया है, इसमें हम ऑयल से हल्की सी ग्रीसिंग कर लेते हैं। आप चाहे तो इसको विदाउट ऑयल भी बना सकते हैं। तो मैंने बिल्कुल दो बूंद तेल से इसकी ग्रीसिंग कर ली है और एक चमचा भर के हम इस बैटर को लेंगे और बस डाल देंगे। डालने के बाद आपको इसको बिल्कुल नहीं फैलाना है, ये अपने आप शेप ले लेगा और बिल्कुल सर्कल हो जाएगा। इसको हम लिड से या प्लेट से ढक देते हैं। ढकने के बाद मैं आपको लाइव दिखाऊंगी कि इसमें किस तरह से जाली बनना शुरू हो गई है या छोटे-छोटे से होल्स बनना शुरू हो गए हैं। यहाँ पर एक ज़रूरी बात, जब आप लिड को ढकें तुरंत ही गैस की फ्लेम को हाई कर दीजिएगा और जब इसमें पूरे जाली पड़ जाए यानी कि सारे होल्स पड़ जाएं तो गैस को तुरंत ही लो कर दीजिएगा। हाई फ्लेम पर इसमें जो जाली बनती है, जो होल्स बनते हैं, बहुत ज़्यादा बनते हैं, इसीलिए हमारा नाश्ता जो है बहुत ही सॉफ्ट बनता है। अब बस लो फ्लेम पर हम इसको ड्राई होने तक पकने देंगे। हमें बहुत ज़्यादा नहीं इसको पकाना है। आप सोचिए कि हम बहुत डार्क कर दें, बिल्कुल वन साइड ही पकाना है, इसको पलटने की भी ज़रूरत नहीं है। ये बहुत अच्छे से अंदर पक जाते हैं, कोई टेंशन की बात नहीं है कि कच्चे रह जाएंगे, बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहते हैं, बिल्कुल कम ही आपको इसको पकाना है। और आप देख सकते हैं कितने सॉफ्ट सॉफ्ट हमारे appam बन करके तैयार हो गए हैं। ये है सूजी के appam, जो साउथ इंडियन की बहुत ही जानी मानी डिश होती है। तो बस चलिए फिर से इसको हम हल्का सा ग्रीस कर देते हैं ऑयल से और बस एक चम्मच भर करके इसमें हम बैटर डाल देंगे। और ये देखिए ये अपने आप ही बहुत बढ़िया शेप ले लेता है और फटाफट से इसकी लिड को ढक देंगे। सेम प्रोसेस में इसको हम हाई फ्लेम पर जाली आने तक सिकने देंगे। तो इसी तरह से हम अपने सारे appam बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए कितनी परफेक्ट जाली बन करके तैयार हुई। तो ये जो appam है नारियल की चटनी के साथ बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप देख सकते हैं ये कितने नरम नरम बने हैं, एकदम जालीदार, और खा करके भी आपको बिल्कुल मज़ा आ जाएगा। तो इसे आप सुबह ब्रेकफास्ट में तो बना ही सकते हैं, साथ में आप चाहे तो इसे शाम को या दोपहर को भी बना सकते हैं। मैंने भी इसको शाम को ही बनाया है, मुझे बहुत अच्छे लगे, सभी को बहुत अच्छे लगे। तो आप देख सकते हैं सभी appam हमारे बहुत ही सुपर सॉफ्ट बने हैं। एक चीज़ बताना भूल गई, आप जब भी इनो डालें तो 15 से 20 मिनट के अंदर सारे appam को बना करके तैयार कर लें। इनको बनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है, फटाफट से ये सिक जाते हैं और तैयार हो जाते हैं। तो भाई मुझसे नहीं हो रहा है कंट्रोल, मैं तो चलिए इसको खाने, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, फिर मुझे बताइएगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।